Hello everyone welcome back to my channel. तो आज है संडे और डेट आज की होगी आई थिंक मुझे लगता है कि 18 सितंबर होगी शायद से। अक्टूबर सॉरी <laughs> सितंबर नहीं अक्टूबर। तो आज हम जा रहे हैं सूरत। तो हम ट्रैवल्स में बैठ चुके हैं और मेरे हबी जो है ना वो हमें छोड़ने के लिए आए थे। तो अभी हमारी ट्रैवल्स शुरू हो गई तो उन्होंने भी अपनी बाइक निकाल ली है, ये देखिए। और मॉर्निंग में ना मैं कुछ शूट नहीं कर पाई क्योंकि हमारी गाड़ी जो है आठ बजे की थी तो हम पाँच बजे से उठे थे और सारी तैयारी करी। मतलब कि खाना वगैरह बनाना होता है ना बच्चों के लिए, मेरा तो फास्ट है मेरी मम्मी के और बच्चों के लिए तो बनाना था, नहाना धोना बहुत सा होता है हम लेडीज़ का तो और तैयारी भी होती है तो बस इसी वजह से मैंने जो है शूट नहीं करा। तो उसके लिए सॉरी और ये हमारे यहाँ का मतलब जहाँ से ट्रैवल्स गुजरी ना वहाँ का व्यू था। तो मैंने थोड़ा बहुत शूट कर लिया था और आज बच्चे भी पाँच बजे ही उठे थे तो जैसे ही ट्रैवल्स में बैठे ना तो साढ़े नौ बजे तक तो वो सो चुके थे। तो मैंने सोचा चलो जाने दो, सोने दो इनको, क्योंकि हम बड़े से बॉक्स में बैठे थे ट्रैवल्स में तो बहुत सारी बहुत पेस होता है उसमें, बहुत जगह होती है। तो मुझे तो ना ट्रैवल्स वगैरह जो है बहुत ही मतलब सुट नहीं होती है, वॉमिट हो जाती है और मुझे इस टाइम वॉमिट नहीं हुई पर खुशी को ही हो गई यार। खुशी को पहली बार गाड़ी जो है ना सूट नहीं करी आज तो उसे बहुत ही ज़्यादा वॉमिट हो रही थी। और अभी तकरीबन टाइम हो रहा था साढ़े दस या पौने ग्यारह का। तो वो सोई थी और सोते सोते ही मतलब झट से उठी और बोलने लगी कि मम्मा मुझे ना मेरे पेट में दुख रहा है और मुझे वॉमिट के जैसा फील हो रहा है। तो मैंने उसकी पीठ जैसे ही मतलब ये करने लग गई ना मैं तो तुरंत उसके बाद उसने जो है थोड़ी वॉमिट करी थी। और फिर वॉमिट करने के बाद मैंने उसे थोड़ा बोला कि बेटा थोड़ा खा लो तो मैंने चिवड़ा बना के लाया था बच्चों के लिए। और खाना भी बनाया था तो ये मेरे लिए मैंने मूंगफली लाई है और बॉईल की हुई मूंगफली और एक एप्पल लाया था क्योंकि मेरा तो फास्ट है ना इस वजह से। और मैं रात को भी नहीं छोड़ती हूँ तो मेरा मतलब फराल पर ही फास्ट होता है नवरात्रि के नौ दिन तक। तो आप देख सकते हो यहाँ का व्यू, ये देखो। और हम ना ट्रैवल्स में बैठे थे, इस वजह से मोबाइल जो है इतना हिल डुल रहा था। यहाँ पर खाने की तैयारी हो चुकी है, साढ़े बारह या बारह या साढ़े बारह हुए होंगे तो मैंने ठेचा लाया था। ये देखिए मतलब कि हरी मिर्ची का जो चटनी होता है ना उसमें मूंगफली वगैरह डाल के बनाते हैं। तो मूंगफली, हरा धनिया और सेकी हुई हरी मिर्च, लहसुन सब डाल के चटनी बना के लाए थे। और रात जो है ना आलू की सब्ज़ी का रोल करके खा रहा था रोटी में। तो रोटी नहीं बनाई थी, पराठे बनाए थे मैंने सिंपल वाले। और ये देखिए यहाँ पर ये है ना धरन बोलते हैं ना तो धरन का पानी आया हुआ है यहाँ तक। मतलब कि रोड तक आ गया है यार, कितने दूर तक आ गया है। हर बारी यहाँ तक नहीं होता है। तो बहुत दूर होता है, बहुत दूर से नज़र आता है। और ये धरन का पानी है ना इतना बड़ा, फिर भी मतलब ऐसे लग रहा था कि जैसे समुद्र ही हो, बहुत ही बड़ा था। और बाकी का तो मैं शूट भी नहीं कर पाई थी। तो ये है आ, कौन सा गांव है यार वो? तो वहाँ का ये ना किला है, आप देख सकते हो। तो ये सूरत जाते जाते जो सोनगढ़ लगता है ना, सोनगढ़ गांव है एक, तो वहाँ का किला है। ये बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध और शिवाजी महाराज के ही ये सारे के सारे किले हैं। मतलब कि वो जहाँ जाते थे वहाँ पर किले बनाया <laughs> करते थे, ऐसा सुना है हमने। तो यहाँ पर हम तीन, साढ़े तीन बजे आ गए थे घर और घर आने के बाद ना मेरी मम्मी ने जो है पिसना निकाला था तुरंत, क्योंकि वो भी यहाँ पर आठ नौ दिन से घर पे नहीं थे तो मेरे भाई के घर थे, इस वजह से पिसना जो है उनका ख़त्म हो हो रखा था तो उन्होंने पिसना निकाला है। और ये देखिए यहाँ पर सूरत में बस यही फैक्ट्रीज़ और धूल मतलब जो प्रदूषण है ना वो बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पर। आ, बोलने का मतलब यही है आप देख सकते हो कितना धुआँ निकल रहा है और यहाँ से तो कम ही दिखाई देता है। बट जहाँ हम जाते हैं ना फैक्ट्री की तरफ तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा धुआँ होता है। तो ये देखिए ये है पूरी कॉलोनी और ये पीछे का बैक साइड का है और मैं हम ना ऊपर के माड़िए पर मतलब कि ऊपर के फ्लोर पर रहते हैं। तो राज नीचे चला गया था और शाम का टाइम है अभी। आप देख सकते हो शाम का टाइम है तो मैंने सोचा चलो थोड़ा शूट कर लेते हैं। और आज तो मुझे मतलब यहाँ पर इतना ये नहीं हो रहा था अच्छा नहीं लग रहा था। तो क्योंकि ना पहले पहले दिन तो हमें अच्छा ही नहीं लगता है। तो आप देख सकते हो यहाँ का व्यू कितना मस्त है ना, खेती है ये। तो अभी शाम के आ, मतलब सूरज ढलने में है, आप देख सकते हो बहुत मस्त नज़ारा था। तो मैंने सोचा चलो कैप्चर कर लेते हैं कैमरे में। तो शाम ढल रही है और जैसे जैसे शाम ढलती है ना वैसे वैसे यहाँ का जो नज़ारा है ना वो बहुत ही मस्त लगता है। और ये देखो यहाँ पर खेती में लोग ना अभी भी काम कर रहे हैं, तो घर वाले ही लोग हैं वो, क्योंकि दो ही लोग हैं ना, लाइक हस्बैंड और वाइफ। तो मुझे ऐसा लगा यार हस्बैंड वाइफ होगा, मैं तो उनके पास जाके तो देखा नहीं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ना ककड़ी लगाई है और यहाँ पर वो जो दाल होती है ना तुअर की दाल, तो वो है। तो कितना मस्त नज़ारा लग रहा है। मुझे ऐसी हरियाली, ऐसी खेती वगैरह होती है ना तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। और अभी हमें खाने की तैयारी करनी होगी तो खाने में ना आज बच्चों के लिए बना लेंगे हम खिचड़ी। और बच्चे क्या खुशी तो उसके मामा के साथ चली गई मतलब कि मेरे बड़े भाई के साथ। तो उनके लिए राज के लिए थोड़ी सी खिचड़ी डाली है मम्मी ने और मेरे लिए अभी साबूदाने बना रही थी तो मेरा फास्ट है इस वजह से। तो तेल यहाँ पर डाल दिया है कढ़ाई में और कढ़ाई में तेल डालने के बाद हरी मिर्च काट के डाल दी है और मेरी मम्मी के हाथ के साबूदाने ना बहुत ही मस्त और बहुत यम्मी लगते हैं। मतलब बनाने की टेक्निक तो एक ही होती है, बट पता नहीं क्या क्या है, क्या नहीं, माँ के हाथ का स्वाद ही अलग होता है। तो जो साबूदाने बनाते हैं ना, उसका स्वाद ही अलग हो जाता है, मुझे बहुत पसंद आता है। तो ये देखिए यहाँ पर साबूदाने, और मैं मेरे घर पर ना साबूदाने खाती नहीं हूँ, बट यहाँ पर मैंने खा लिए थे और इतने सारे साबूदाने मैंने खा लिए थे। तो हरी मिर्च डालने के बाद ना, अच्छे से फ्राई होने के बाद डाल दिए थे साबूदाने, और फिर ये जो मूंगफली भून के रखी थी ना, वो डाल दिया और नमक डाल दिया बस, और थोड़ा सा हमें ढक देना है और हमारे साबूदाने जो है रेडी हो जाते हैं। तो ये देखिए भाई, बहुत यमी यमी, बहुत मस्त मस्त वाले साबूदाने बनकर रेडी हो चुके हैं। आइए आप लोग भी खाने के लिए। तो I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा और न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा यार, बहुत मेहनत करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।